अस्सलाम वालेकुम, Instrument Solutions चैनल से मैं हूँ तुहिन। हमारा सामने ये है एक प्रेशर कंट्रोल वाल्व और ये कंट्रोल वाल्व पे फिशर का पोजिशनर यूज़ किया। तो मेरा बहुत फ्रेंड मेरे को रिक्वेस्ट किया था Fisher Positioner को कैलिब्रेशन कैसे करता है ये लेके एक वीडियो अपलोड करने के लिए। तो आज का वीडियो में ये पोजिशनर को कैसे ऑटो कैलिब्रेट करता है वो आपको दिखाऊंगा। तो देखिए, पहले मैं ये केबल का टर्मिनल बॉक्स को ओपन कर लेता हूँ। इधर हमारा सिग्नल केबल कनेक्शन हुआ, इधर ही हम लोग को हार्ट कम्युनिकेटर को कनेक्ट करना पड़ेगा और ये हार्ट कम्युनिकेटर से Fisher DVC six two double zero model का पोजिशनर को कैलिब्रेशन करना पड़ेगा और यह है फिशर का पोजिशनर। तो चलिए इसको ऑटो कैलिब्रेशन कैसे करता है वो आपको दिखाता हूँ। तो पहले मैं हमारा हार्ट कम्युनिकेटर का जो केबल है इसके साथ पोजिशनर को कनेक्ट कर लेता हूँ। रेड वाला हमारा प्लस है, मीन्स पॉजिटिव है। अभी हमारा कम्युनिकेटर को ऑन करता हूँ। फिर अभी हमारा हार्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ। अभी हम लोग को ऑनलाइन पे जाना पड़ेगा। फिर ऑनलाइन पे आने के बाद इधर आप तीन ऑप्शन देख रहे हैं, ओवरव्यू, कॉन्फ़िगरेशन, सर्विस टूल। हम लोग को कॉन्फ़िगरेशन पे जाना पड़ेगा। अभी इधर चार ऑप्शन देख रहे हैं, guided setup, manual setup, alert setup, then calibration. अभी हम लोग को कैलिब्रेशन ऑप्शन पे जाना पड़ेगा। इधर अभी तीन ऑप्शन आ रहा है, travel calibration, relay adjust, sensor calibration. तो हम लोग को ये ट्रैवल कैलिब्रेशन पे जाना पड़ेगा। अभी इधर देख रहे हैं auto calibration, manual calibration option आ रहा है। तो आज हम लोग ऑटो कैलिब्रेशन करेंगे, इसलिए मैं ऑटो कैलिब्रेशन पे जा रहा हूँ और नेक्स्ट वीडियो में इसका मैनुअल कैलिब्रेशन भाई कैसे करता है वो भी आपको दिखाऊंगा। तो अभी आप देख रहे हैं इधर दो ऑप्शन आ रहा है, in service, out of service. तो ये ऑटो कैलिब्रेशन के लिए हम लोग को आउट ऑफ सर्विस पे जाना पड़ेगा, क्योंकि आउट ऑफ सर्विस पे हम लोग को कैलिब्रेशन करना पड़ेगा।
तो देखिए अभी इधर लिखा आ रहा है calibration will cause sudden change in instrument output and loss of, that means calibration का टाइम सडनली चेंज आ सकता है। तो अभी हम लोग को एक कंटिन्यू पे इंटर करना पड़ेगा। तो अभी इंटर किया।
तो अभी देखिए हमारा ऑटो कैलिब्रेशन प्रोसेस पे चला गया, दैट मीन्स हमारा कैलिब्रेशन स्टार्ट हो गया। तो देखिए हमारा कैलिब्रेशन हो रहा है। तो आप देख रहे हैं हमारा कैलिब्रेशन चल रहा है और ये कैलिब्रेशन होते होने के बाद ऑटोमेटिक कंप्लीट हो जाएगा। और इसका अंदर हम लोग ये हार्ट कम्युनिकेटर में कुछ सेट नहीं सकता हो, तो फिर ये कैलिब्रेशन का ऊपर इफेक्ट आ सकता है। तो देखिए अभी हार्ट कम्युनिकेटर पे लिखा आ रहा है इंटरिंग प्रेशर कंट्रोल कैलिब्रेशन। तो अभी हम लोग को जस्ट वेट करना पड़ेगा। तो अभी प्लीज़ वेट बोल रहा है। फिर अभी देखिए हमारा हार्ट कम्युनिकेटर में ऊपर में लिखा आ रहा है टारगेट और नीचे ट्रैवल। तो ये जो टारगेट आप देख रहे हैं 98.9%, ये जो ट्रैवल है ये भी 98.9% तक जाना चाहिए। फिर अभी प्लीज़ वेट आ रहा है। तो आप इधर देख रहे हैं हमारा auto travel calibration has completed, मतलब हमारा जो ऑटो कैलिब्रेशन था ये सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया। अभी जस्ट एक बार ओके बटन का ऊपर प्रेस करना पड़ेगा। ओके, अगेन और एक बार ओके बटन का ऊपर प्रेस करना पड़ेगा। तो देखिए हमारा कैलिब्रेशन कंप्लीट हो गया। अभी हमारा वाल्व आउट ऑफ सर्विस में है, अभी हम लोग को इन सर्विस में लेके इंटर करना पड़ेगा, तो फिर हमारा कंट्रोल वाल्व कंट्रोल रूम से ऑपरेट
होगा।
नहीं तो ये वाल्व कंट्रोल रूम से ऑपरेट नहीं होगा। डेफिनेटली इसको इन सर्विस पे देना पड़ेगा। तो हमारा कैलिब्रेशन कंप्लीट हो गया। अभी मैं बैक बटन को प्रेस करके बाहर आ रहा हूँ। तो एक्चुअली एक सिंपल प्रोसीड्यूर है। ये जो फिशर का पोजिशनर है, ये पोजिशनर का जो ऑटो कैलिब्रेशन ये बहुत ही सिंपल प्रोसीड्यूर है। आप ये वाला वीडियो देखने के बाद Fisher Positioner में ऑटो कैलिब्रेशन कर सकता है। और ABB, then Siemens, then Flowserve positioner आप लोग ऑटो एंड मैनुअल कैलिब्रेशन कैसे करेगा ये लेके मेरा बहुत सारा वीडियो है, वो सारा वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहिए तो वो वाला भी एक बार देख सकता है। तो ठीक है, मेरा लगता है आज का वीडियो में Fisher DVC 6200 model का जो पोजिशनर है, ये पोजिशनर में आप लोग ऑटो कैलिब्रेशन कैसे करेगा ये आपको अच्छे से समझा दिया। तो मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक दे के मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को जरूर ऑन कर दीजिए, फिर मेरा नेक्स्ट वीडियो वो भी आपको मिल जाएगा। और कुछ क्वेश्चन होगा तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। धन्यवाद।